Hello everyone, welcome to practice mock. आज की class में हम डिस्कस करेंगे clock पे, Reasoning class है, ठीक है, तो clock पे डिस्कस करेंगे। तो इस video में हम सीखेंगे clock के कुछ कॉन्सेप्ट्स, फिर इसमें कुछ कैसे कैसे एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते हैं ये भी हम लोग डिस्कस करेंगे। Questions asked in CGL exams, almost SSC के सारे एग्जाम्स में आते हैं, सीजीएल में आते हैं, फिर स्टेनो हो गया, फिर स्टेनो हो गया, फिर सीएचएसएल हो गए। तो ऑलमोस्ट सभी में ये SSC के ऑलमोस्ट सभी एग्जाम्स में clock के कॉन्सेप्ट तो पूछे ही जाते हैं, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ फार्मूलाज, और फाइनली हम लोग डिस्कस करेंगे क्या आ, मतलब कि इस, इसमें फार्मूला के बाद कंक्लूजन में देखेंगे, कुछ क्वेश्चंस की भी डिस्कस करेंगे इसमें, ठीक है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं video. तो देखिए ये clock है, clock का यूज़ क्या होता है सबको पता है, to measure and indicate time. ये है सभी clock का यही डायग्राम होता है, starting from one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, ठीक है। तो इसमें देखेंगे concept hour hand, hour hand होता है जैसे इसमें दो सुइयां होती है, जैसे एक छोटी वाली होती है, एक बड़ी वाली होती है। जैसे ये ये मिनट हैंड हो गया, ये हो गया आवर हैंड, ये हो गया मिनट हैंड, ठीक है। तो आवर हैंड में हम लोग ये देखेंगे कि जैसे एक बारह से एक हुआ, ये स्पैन एक घंटे का होता है। और जहाँ तक आ, मिनट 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 हैंड का देखें तो यहाँ से यहाँ तक जाएँ तो पाँच मिनट होते हैं, आपको पता होगा। ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं जो सच में आ, आपको clock के क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने में बहुत हेल्प करेंगी। आप आप ध्यान देंगे कि अगर आ, ये आवर हैंड एक रोटेशन लेता है तो एक रोटेशन कंप्लीट लेता है तो बारह घंटे होते हैं, और मिनट हैंड एक रोटेशन लेता है तो उसमें वन आवर होता है, ठीक है। तो ये हो गया आवर हैंड और मिनट हैंड का छोटा सा कॉन्सेप्ट, ठीक है। अब देखते हैं अब क्वेश्चंस, जैसे आप clock topic पे क्वेश्चंस आप देखेंगे तो इसमें क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ये समझना जरूरी होता है। क्लॉकवाइज डायरेक्शन मतलब होता है कि जैसे clock मूव हो रहा है वन से ट्वेल्व की ओर, तो इसको कहते हैं क्लॉकवाइज, इसको कहते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन।
ठीक है, इसको कहते हैं क्लॉकवाइज। अगर एंटी क्लॉकवाइज कहते हैं इसको, ये एंटी क्लॉकवाइज मतलब clock के विपरीत में चलना, clock के विपरीत में चलना, इसको कहते हैं anti clockwise direction, anti clock. ठीक है, ये हो गया क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो ये बेसिक चीज़ है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, नेक्स्ट स्लाइड पे। clock टॉपिक में एग्जाम्स में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, types of questions. Calculate the angle formed between the minute hand and the hour hand. जैसे एग्जाम्स में क्वेश्चन होता है, घड़ी दिया हुआ है, उसमें दिया रहेगा कुछ समय दिया रहेगा, जैसे तीन बजे हैं घड़ी में, तो जैसे तीन बजे हैं, ये बारह हो गया, ये तीन छः नौ, अगर तीन बजे हैं, ये आवर हैंड हो गया, ये मिनट हैंड हो गया, तो इसके बीच का एंगल क्या होगा, ठीक है, इसके बीच का एंगल क्या होगा, ये पूछा जाता है। ये तो आसान है, ठीक है। तो वही एग्जाम में कुछ भी समय दिया रहता है, फोर चार बज के अंठावन मिनट हुआ है, तो दोनों एंगल, दोनों आवर हैंड और मिनट हैंड का के बीच में क्या एंगल बनता है, ऐसे टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें। सेकंड में देखिए, और दूसरे प्रकार का क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, determine the time at which the given angle is formed. जैसे आपको घड़ी में घड़ी का समय दिया रहेगा सिक्स एंड सेवन ओ clock, कोई टाइम ये स्पैन दिया हुआ है छः बज के सात मिनट तक दिया हुआ है, और उसका एंगल दिया हुआ है मिनट हैंड, मिनट हैंड और आवर हैंड का जो ये एंगल दिया रहेगा, ये इसका एंगल दिया रहेगा, एंगल डिग्री में, जैसे सत्ताईस डिग्री मान लीजिए। तो ऐसे क्वेश्चन में ही पूछता है कि वो समय क्या होगा सात बज के छः बजे से सात बजे के बीच में वो समय क्या होगा जब मिनट हैंड और आवर हैंड का एंगल सत्ताईस डिग्री हुआ। तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं SSC CGL या जो भी SSC पेपर्स होते हैं उस, उसमें, ठीक है। तीसरा है time shown by the clock in the mirror is given and then what would be the actual time in the clock. मतलब इसका मतलब ये हुआ कि एक घड़ी को मिरर में देखा जाए तो मिरर में देखा जाए तो अगर तीन बज रहा है तो एक्चुअली में वो कितना घड़ी में कितना बज रहा है, ये ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो एक वन बाय वन हम लोग डिस्कस करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे।
तो calculate the angle formed between the minute hand and the hour hand. तो जैसे मैंने, मैंने अभी बताया कि मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच में कोई समय दिया रहेगा चार बज के, चलिए लेते हैं हम लोग चार बजे, ये चार बजा हुआ है, ये बारह, ये तीन हो गया, ये चार बजा है ऐसे, ठीक है। तो ये एंगल क्या होगा, ये एंगल या ये एंगल पता करना है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है जैसे, जैसे एंगल जो होता है वो angle is equal to minute eleven into M minus sixty into H, इसका एब्सोल्यूट वैल्यू डिवाइडेड बाई टू, ठीक है। अब एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होती है, जैसे एब्सोल्यूट वैल्यू मतलब माइनस वन का एब्सोल्यूट वैल्यू होता है वन, इस, इस एब्सोल्यूट वैल्यू निगेटिव का को पॉजिटिव कर दिया जाता है, absolute value of minus two is two, तो इसके अंदर जो भी अगर माइनस में वैल्यू आती है वो पॉजिटिव हो जाता है, वो होता है एब्सोल्यूट वैल्यू, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता है आपको इसके एंगल पता करने का। चलो क्वेश्चन में दिया हुआ है चार बजा हुआ है, अब पता करना है कि what is the angle between the minute hand and the hour hand. इस मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच में एंगल कितना है, एंगल ये एंगल या ये एंगल पता करना है हमें, ठीक है। तो इस पर वैल्यू पुट करते हैं, इलेवन इंटू मिनट कितना है, जीरो मिनट, तो जीरो जीरो कर दीजिए, ठीक है, एक minute sorry, eleven into zero minus sixty into hour कितना टाइम हो रहा है, फोर, ये आवर हो गया, ये मिनट, ठीक है, इंटू फोर, ये ब्रैकेट, इसका एब्सोल्यूट वैल्यू ले लेंगे, अगर निगेटिव आता तो पॉजिटिव हो जाएगा, divide by two, eleven into zero zero हो गया, इसका एब्सोल्यूट वैल्यू माइनस, ये तो जीरो हो गया, अब इसका क्या हो जाएगा, two hundred forty divide by two, absolute value के बाहर निकलेगा, एब्सोल्यूट वैल्यू ले लेंगे तो इतना वन ट्वेंटी डिग्री, ठीक है, वन ट्वेंटी डिग्री आया। तो मतलब अगर चार बजे हुए हैं घड़ी में तो आवर हैंड और मिनट हैंड के बीच में वन ट्वेंटी डिग्री, ये एंगल वन ट्वेंटी डिग्री का होगा, ठीक है, ये या ये वन ट्वेंटी डिग्री का होगा। ये ऑप्शंस में, अगर ऑप्शंस में हो सकता है वन ट्वेंटी डिग्री ना हो, ऑप्शंस में हो सकता है three hundred sixty minus one twenty, two hundred forty degree दिया हुआ, जो ये वाला हो गया। तो इसका आंसर अगर सिर्फ यही क्वेश्चन है, चार बजे कितना एंगल होगा आवर हैंड और मिनट हैंड का, तो, तो ये एंगल दिया रहेगा या ये एंगल आपको बताना है, ठीक है। तो ये एक प्रकार का क्वेश्चन आता है, इस पर हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। जैसे दिया हुआ क्वेश्चन में कि what is the angle between the minute hand and the hour hand at 4:38 hours, चार बज के अड़तीस मिनट हुआ है व्हेन, ठीक है, ये अभी इग्नोर करते हैं, इस पर मैं आता हूँ, ठीक है। चार बज के अड़तीस मिनट है। अब फॉर्मूला क्या था हमारा, angle between minute hand and hour hand क्या था, 11 इंटू मिनट 38, यहाँ पर मिनट हैंड, चलिए फॉर्मूला लिखते हैं, into minute minus sixty into hour, इसका absolute value, sorry divide by two. अब वैल्यू पुट करते हैं इसमें, 11 इंटू थर्टी एट, थर्टी एट ये मिनट्स हो गया, ये आवर है, ठीक है। तो thirty eight minus sixty into या फोर, इसका एब्सोल्यूट वैल्यू डिवाइड बाई टू, तो इसमें क्या हो जाएगा, थर्टी एट इंटू इलेवन, आठ, थर्टी एट, थर्टी एट, चार सौ अट्ठारह minus two hundred forty divide by two, क्या हो जाएगा वैल्यू, आठ माइनस कर दीजिए सात डिवाइड बाई टू, ये कितना वैल्यू हो गया, सॉरी कहीं गलत हो रहा है मेरा, थर्टी एट ग्यारह थर्टी एट, ठीक है, इज इक्वल टू ये टू हंड्रेड फोर्टी है, ठीक है। चार सौ अट्ठारह माइनस दो सौ चालीस कर लीजिए, आठ सात one seventy eight, one seventy eight divide by two, ये हो गया एट्टी नाइन डिग्री, ठीक है, एट्टी नाइन डिग्री ये आंसर हो जाएगा, ये है एट्टी नाइन डिग्री आपका आंसर, ठीक है। ये था प्रोसेस, ये फॉर्मूला को सिर्फ आपको याद रखना है, वैल्यू पुट कर दीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब वो, वो इसमें अगर पूछ रहा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मतलब चार बज के अड़तीस मिनट, इसमें क्या हो गया, बारह तीन चार, इसमें छः, इसमें नौ, चार बज के अड़तीस मिनट लगभग क्या होगा, मैं लगभग मैं देखता हूँ अड़तीस मिनट ये होगा, Anti clockwise direction when taken in anti clockwise direction from the minute hand, ये मिनट हैंड है, ये हमारा मिनट हैंड है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मतलब इस तरीके ये एंगल एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन जाएंगे, तो ये एंगल हमें पता करना है, ये एंगल, ये एंगल आएगा 89 डिग्री, देखने में भी लग रहा है 89 डिग्री के आसपास, है ना। और यहाँ पे क्लॉकवाइज रहता, यहाँ पे अगर क्लॉकवाइज रहता तो हम ये एंगल लेते, जो कैसे कैलकुलेट होता, सिर्फ इस एंगल को 360 से 360 से माइनस कर दीजिए, कितना हो जाए 271, two one, two seventy one degree अगर क्लॉकवाइज होता तो, ठीक है। तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज ये आपको ध्यान देना पड़ेगा, ये, ये तो इसमें 89 डिग्री आंसर। एक और एग्जांपल लेंगे, ये तो हो गया। अगर अब, अब क्वेश्चन है what is the angle between the minute hand and the hour hand at 9:35 hours when taken in the clockwise direction from the minute hand, ठीक है, 9:35 आवर्स है, फॉर्मूला हमारा, हमारा वही रहेगा, हम, मैं डायरेक्ट वैल्यू पुट करता हूँ यहाँ 35, 11 into thirty five minus nine into sorry sixty into nine divide by two, thirty five into eleven कर लीजिए, three eighty five, three eighty five minus six nine जा फिफ्टी फोर, इसका एब्सोल्यूट वैल्यू डिवाइड बाई टू, ये माइनस कर लीजिए तो five forty minus three eighty five, पाँच छः वन सिक्सटी फाइव, माइनस में वन सिक्सटी फाइव डिग्री आएगा तो एब्सोल्यूट वैल्यू के बाहर निकलेगा तो वन सिक्सटी फाइव हो जाएगा, डिवाइड बाई टू, तो ये हो जाएगा एट्टी टू पॉइंट फाइव, सॉरी कहीं गलत हो रहा है, कहीं गलत हो रहा है, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव है, यहाँ पर नौ है, सिक्स नाइन फिफ्टी फोर, ठीक है, फिफ्टी फोर माइनस करेंगे फाइव तीन आठ पाँच, सॉरी ये वन फिफ्टी फाइव है, one fifty five, sorry one fifty five divide by two, answer होगा सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव डिग्री। जो ये आंसर है, ये देखिए ये आंसर है। तो फार्मूला वही है, इसमें ये वैल्यू माइनस में आ रहा था तो एब्सोल्यूट वैल्यू लिए तो पॉजिटिव में निकला 155 डिवाइड बाई टू 77.5 डिग्री। अब clockwise direction from the minute hand, अब 70 इस पर टिक नहीं मार देंगे, इस पर ये टिक अभी नहीं मारेंगे क्योंकि वैल्यू तो ये भी हो सकता है ना 360, देखिए 360 माइनस 77.5 करते हैं तो कितना आता है फाइव टू टू एट्टी टू, अगर इस चीज़ को नहीं अभी पढ़े हैं तो आंसर तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। अब देखेंगे clockwise direction from the minute hand, clockwise direction from the minute hand नौ बज के नौ बज के पैंतीस, पैंतीस, सॉरी, पैंतीस minute, clockwise direction from the minute hand, ये मिनट हैंड है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन ये छोटा वाला एंगल यहाँ से इस तरीके से जाएँगे तो आंसर 77 होगा। एंटी क्लॉकवाइज रहता तो ये एंगल लेते जो 282 हो जाता फिर, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी ये आपको समझना पड़ेगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ठीक है। तो ये ऐसे प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चंस। अब आता है, सॉरी ये तो सेम इसका आंसर ये था। अब आता है determine the time at which the given angle is formed, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस में क्या होते हैं कि जैसे दिया रहेगा 6 और 7 बजे के बीच में, 6 और 7 बजे के बीच में आवर हैंड और मिनट हैंड का के बीच में एंगल बन रहा है 27 डिग्री या कुछ, ये एंगल दिया रहेगा और ये ऐसे क्वेश्चन रहेगा। तो उस समय टाइम क्या हो रहा होगा, ऑब्वियसली 7 और 6 और 7 के बीच में टाइम क्या हो रहा होगा ये हमें पता करना होगा। तो ये होता है फॉर्मूला, देख लीजिए यहाँ पर टी क्या है वो टाइम आपको पता करना होगा। ऐसे एग्जाम्स, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं गिवन एंगल। और एच है क्या, H stand for that hour which is running. 6 से 7 के बीच में, तो 6 से 7 के बीच में पता करना है तो एच यहाँ पे हो जाएगा ये 6, ठीक है। A stand for the angle, ये क्वेश्चन में दिया रहेगा एंगल मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच में एंगल कितना बन रहा है ये दिया रहा है, जो ये हो गया। और T stand for the time at which the angle is formed, ये, ये हमें, हमें पता करना होगा, ठीक है। ये वैल्यू टू बाई इलेवन ब्रैकेट में H into thirty plus minus A, plus minus plus, देखिए प्लस यूज होगा कब, जब, जब 12 से 1 या 1 से 2, 6 और 12 के बीच में इस, इस ड्यूरेशन में अगर 3 से 4 बजा हुआ है, 3 से 4 के बीच हमें एंगल दिया हुआ है और पूछ रहा है क्वेश्चन है, तो हम प्लस यूज़ करेंगे और माइनस यूज़ करेंगे जब 6 बजे से लेके 12 बजे तक बजा हुआ, तो यहाँ पर माइनस यूज़ करेंगे इस फॉर्मूले में, और अगर 12 से 6 बजा हो तो उसमें प्लस यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए हम आते हैं क्वेश्चंस पे, कैसा एग्जाम्स में क्वेश्चन आता है, ठीक है।
ये होता है फार्मूला, ठीक है। हमें पता करना है टाइम। देखिए ऐसा क्वेश्चन आया हुआ है क्वेश्चन है ये छः बजे के, देखिए at what time between six and seven o'clock the hands makes and the minute hand and hour hand, hour hand और मिनट हैंड की बात हो रही है यहाँ पे, makes an angle of twelve degree. ये यहाँ पर ट्वेल्व डिग्री ये दिया हुआ है, एच दिया हुआ है छः, और क्योंकि छः घड़ी के बीच में ये जो मैंने अभी बताया छः तीन और नौ, इसके बाद वाला के समय पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस वाला फार्मूला, ठीक है। अब चलिए हम लोग फार्मूले पे अप्लाई करते हैं। तो हमें टाइम निकालना है, टू बाई इलेवन, एच का वैल्यू हो जाएगा छः गुना तीन प्लस माइनस एंगल क्या है ट्वेल्व डिग्री, इसका कैलकुलेट कीजिए, two by eleven one eighty, six and seven के बीच में किया जाए तो माइनस लेंगे, टू बाई इलेवन कितना हो जाएगा वन सिक्सटी एट, इसको इसका वैल्यू क्या हो जाएगा one sixty eight into two कर लीजिए, आठ दूनी सोलह, three thirty six, three thirty six by eleven, इसका वैल्यू है three zero six by eleven, इतना मिनट। ये है आंसर। मतलब ये, ये मिनट में तीस whole six by eleven minute, तीस होल, ये हो जाएगा हमारा आंसर। छः बज के और सात मिनट के बीच में पूछा जा रहा है, तो ये ऐड कर देंगे छः वाले में, तो छः hours, six hours thirty minutes, thirty whole six by eleven minutes, six by eleven minutes मतलब क्या कर लेंगे, सेकंड में बदलने के लिए गुना कर लीजिए, इंटू सिक्सटी कर लीजिए, ये हो गया सेकंड्स में, इसका आंसर होगा बी, ठीक है। वैल्यू हमें पुट करना है, प्लस माइनस देख लेना है कैसे होगा, एच का वैल्यू पुट करना है, ए का वैल्यू पुट करना है, टाइम निकल, टाइम निकल आएगा। एग्जाम्स में पूछा जा सकता है ये टाइम दिया होगा, एच दिया होगा, एंगल निकालिए, ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो आपको ये फॉर्मूला ऑलमोस्ट कंठस्थ होना चाहिए, जैसे क्वेश्चन आया बस ये फॉर्मूला वैल्यू पुट कीजिए, ठीक है। हो सकता है आपको ये पूछा जाएगा और ये और ये वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है। तो चलते अब एक और क्वेश्चन देखते हैं। अब at what time between two and three o'clock, मतलब घड़ी में कितने बजे हैं, ये सॉरी बारह छः तीन दो दो एक, टाइम कुछ ऐसा हुआ है। दो और तीन के बीच में अगर दोनों आवर हैंड और मिनट हैंड के बीच में एंगल बन रहा है थर्टी फोर डिग्री का, तो उस समय वक्त क्या हो रहा होगा, एट व्हाट टाइम, तो वक्त क्या हो रहा है, तो वही हम लोग फॉर्मूला यहाँ, यहाँ पर यूज़ करेंगे। एच इंटू थर्टी, यहाँ पर देखिए बारह और छः इस, इस एरिया में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बारह और छः के बीच में हो तो यहाँ पर प्लस होगा, प्लस एंगल, ठीक है। अब वैल्यू पुट करते हैं इस पर, टू बाई इलेवन, हमें टाइम पता करना है। एच क्या हो जाएगा, यहाँ पे वैल्यू है two, two into thirty sixty, मैं डायरेक्ट वैल्यू पुट कर दे रहा हूँ, प्लस एंगल क्या है थर्टी फोर डिग्री, क्या हो गया दो बजे, दो बटा ग्यारह, नाइन्टी फोर, तो ये कर लीजिए eight, one eighty eight divide by eleven, तो ये क्या आ जाएगा वन जाएगा, फिर one whole eleven, seventeen, one whole eleven minute, ये टाइम आया। अब दो बज के कितना टाइम हुआ होगा, तो दो बज के टू आवर्स हुआ होगा और seven whole one by eleven minutes ये टाइम हुआ होगा। ऑप्शन में देख लीजिए कहाँ है, ये है हमारा आंसर, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कि प्लस माइनस कब यूज़ होगा और कैलकुलेशंस वगैरह सही करना है, तो ऐसे एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो आंसर था हमारा ये, इसमें कंफ्यूज नहीं हो रहा है होना है। एक बटा ग्यारह मिनट मतलब क्या होता है, सेकंड में बदलना हो तो इसको ऐसे कर सकते हैं, इतना सेकंड हो गया सिक्सटी बाई इलेवन, पाँच दशमलव कुछ सेकंड होगा, ठीक है। तो इसका आंसर वन हो गया। चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन कैसा पूछा जाता है एग्जाम में। दो टाइप ऑफ क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ये तीसरा टाइप ऑफ टाइप ऑफ क्वेश्चन है जो clock, clock का topic पे क्वेश्चन पूछा जाता है। SSC CGL ऑलमोस्ट सभी एग्जाम्स में मैंने देखा है, SSC के एग्जाम्स में, ठीक है। अब इसमें क्या रहता है, time shown by the clock in the mirror is given. अब घड़ी, घड़ी में, घड़ी में मिरर इमेज, इस, इसका ये घड़ी का मिरर इमेज दिया रहता है कि इसमें बजा है, अग, अगर नौ बजा है, छोटी सुई ये हो गई, तो एक्चुअल टाइम क्या हो रहा होगा इस घड़ी में, ठीक है। तो इसे, इसको मिरर इमेज आप इमेजिन करेंगे तो आपको ये बन के कुछ आएगा। तो अगर नौ बजा है मिरर इमेज में तो एक्चुअल टाइम हुआ होगा इसका थ्री ओ clock, है ना। तो ये इमेजिन कर सकते हैं आप, ऐसे ड्रॉ भी कर सकते हैं, और नहीं तो फॉर्मूला भी है हमारे पास। जैसे if the time in the mirror is between one to eleven, एक से लेके ग्यारह बजे तक टाइम है, तो find the actual, actual time. अगर मिरर में एक से ग्यारह बजे तक बजा है तो एक्चुअल टाइम होगा, उस टाइम को इलेवन सिक्सटी से माइनस कर लीजिए। चलिए इसी एग्जाम्पल को लेते हैं, ठीक है। तो इलेवन सिक्सटी माइनस नौ बजा था ना मिरर इमेज में, दो घंटा साठ मिनट, वही हुआ तीन, थ्री आवर्स, यही है, ठीक है। और अगर मिरर इमेज में, घड़ी के मिरर इमेज में ग्यारह से एक बजे तक कुछ बजा होगा तो हम माइनस कर देंगे ट्वेंटी थ्री सिक्सटी से माइनस कर देंगे, ठीक है। जैसे घड़ी में बजा है ग्यारह पैंतालीस हुआ, चलिए ग्यारह पैंतालीस ले लेते हैं, ग्यारह पैंतालीस हुआ, ग्यारह पैंतालीस इस, इस वाले ये कंडीशन फॉलो करेगा तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री सिक्सटी से इसको माइनस कर देंगे इलेवन फोर्टी फाइव को, बारह पंद्रह, तो एक्चुअल टाइम क्या हो रहा होगा, बारह पंद्रह बज रहा होगा हमारी घड़ी में, ठीक है। तो इसका भी एग्जाम्पल लेते हैं हम। अगर फिर से मैं बता दूं कि एक से ग्यारह बजे तक मिरर इमेज में, ये मिरर इमेज है, किसी घड़ी का मिरर इमेज है ये, तो एक से ग्यारह बजा हो तो उसे माइनस कर देंगे इलेवन सिक्सटी से, अगर ग्यारह से एक बजा होगा तो ट्वेंटी थ्री सिक्सटी से माइनस कर देंगे। चलिए क्वेश्चन देखते हैं हम।
अगर mirror image of a clock shows a time of 10:45, ठीक है, तो what is the actual time shown in the clock. मतलब क्वेश्चन है इसमें, इस घड़ी में कितना बजा होगा जब इसका मिरर इमेज में 10:45 हो रहा है, तो इसमें कितना बजा होगा, तो हम इसको इससे माइनस कर देंगे, सिंपल। इसमें, इसमें ज़रूर 1:15 हुआ होगा, 1:15, ये आंसर, ठीक है। फिर से मैं बताता हूँ, 10:45, इसमें ग्यारह, एक वन टू इलेवन अगर मिरर इमेज में टाइम हुआ होगा तो इसको माइनस करते हैं इलेवन डॉट सिक्सटी से, और ग्यारह टू वन मिरर इमेज में टाइम है तो उसको माइनस करेंगे 2360 से। ये बेसिक्स हैं, ये याद रखिएगा, पल भर में क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल था इसका, 10:45 अगर टाइम हो, हो रखा है तो हमारा एक्चुअल घड़ी में कितना टाइम हो रखा है अगर उसका मिरर इमेज में 10:45 दिख रहा है तो, ठीक है। इसका एक, एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम, इसका एक, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अगर, हाँ, इसका तो आंसर मैंने अभी बताया 145 थर्ड आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, 11:45 टाइम क्या हो रहा है, 11:45, ये टाइम हो रहा है मिरर इमेज में टाइम हो रहा है, घड़ी का, इस घड़ी का मिरर इमेज में टाइम हो रहा है 11:45, तो इस घड़ी में क्या टाइम हो रहा है हमें पता करना है, एक्चुअल टाइम क्या हो रहा था। इस क्वेश्चन का ये मीनिंग है, mirror image of a clock shows a time of 11:45, then what is the time shown in the clock, in the actual clock. तो चारों में क्या यहाँ पर क्या होगा, अब यहाँ पर आ जाएगा, देखिए टाइम क्या हो रहा है, ग्यारह टू वन के बीच में यह वक्त आ रहा है, तो इसमें माइनस करें 23.60 से टाइम को माइनस कर दीजिए 11:45, 15 टू वन, बारह पंद्रह, इसमें बारह बज के पंद्रह मिनट हुआ होगा। इसमें ऑप्शन है, हाँ, बारह बज के पंद्रह मिनट एक्चुअल टाइम हुआ होगा जब इसके मिरर इमेज में 11:45 हो रहा है तब। ये तो वही इ-, इसमें आंसर दिया हुआ है, 12:15। कोई भी एग्जाम्पल ले लेते हैं और कोई एक और, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अगर घड़ी में टाइम बजा हुआ है 3:30, ये क्या, ये मतलब ये या, यहाँ पे, यहाँ पे 3:30 है अगर, तो जल्दी से क्या हो, क्या होगा आंसर, इसको माइनस कर देंगे इलेवन सिक्सटी से, क्योंकि ये वन टू इलेवन के बीच में है, ये मिरर इमेज में थ्री थर्टी हुआ है, इससे माइनस कर दीजिए जल्दी से। तो एक्चुअल टाइम कितना हो रहा होगा घड़ी में, साढ़े आठ बजा होगा, सिंपल साढ़े आठ बजा होगा एक्चुअल घड़ी में, अगर मिरर इमेज में थ्री थर्टी हुआ है तो, ठीक है। तो ये जो हम लोगों ने तीन टाइप ऑफ क्वेश्चंस देखे, थ्री टाइप ऑफ क्वेश्चंस ये फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। अगर clock type of questions SSC CGL या, अ, स्टेनो या सीपीओ में आता है तो ऐसे ही प्रकार के का क्वेश्चन पूछा जाता है। बेसिक कॉन्सेप्ट देख लिया हम लोगों ने, फार्मूलाज देख लिया, कुछ क्वेश्चंस भी देख लिए, ठीक है। तो इस पर आपको करना प्रैक्टिस बस, ठीक है। तो अब हाँ, तो इतना था इस, अ, clock टॉपिक में, इतना था, ठीक है। अगले class में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के साथ, उसके कॉन्सेप्ट के साथ, उसके कुछ, अ, क्वेश्चन के साथ फिर से हाजिर होंगे। तो हमारे चैनल को, तो हमारा वीडियो कैसा लगा, अ, अ, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और रेड बटन, अ, क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे नोटिफिकेशंस, जो भी वीडियोज़ आएँ, हमारे नोटिफिकेशंस आपको पहुँचते, पहुँचा जाए, पहुँच जाए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with next topic. Thank you.